हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत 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 अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो जो भी दोस्त हमारा वीडियो देख रहे हैं, सभी दोस्त स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूँ ही आगे बढ़ते रहें, इस पर से हमारी यही प्रार्थना है। तो दोस्तों सुबह हो गई है और सुबह के अभी बज रहे हैं साढ़े पाँच। तो अभी थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा सा लग रहा है। तो जब तक हमने झाड़ू वगैरह लगाई थी तब तक छः बज गए थे, तो फिर काफ़ी जो है सवेरा हो गया था। और सबसे पहले उठकर झाड़ू ही लगाते हैं, पूरे घर की साफ़ सफाई करते हैं, उसके बाद नहाते हैं। तो इधर जो है झाड़ू हमारी लग गई है, थोड़ी सी रह गई है, इसको भी जल्दी से पूरा कर देते हैं और कूड़ा भर के घोड़े पर फेंक देंगे। और सुबह के टाइम बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं तो बहुत ही जल्दी से उठना पड़ता है। तो आज हम बहुत जल्दी से उठे थे क्योंकि सार्थक स्कूल जाते हैं तो अब जो है जल्दी उठना पड़ता है और दिन भी काफ़ी छोटा होने लगा है, तो इसीलिए सुबह जल्दी उठ जाओ तो काम भी जल्दी हो जाते हैं हमारे और दोपहर में थोड़ा बहुत टाइम भी मिल जाता है। और देर में उठते हैं तो काफ़ी मतलब खाना पीना बनाने में टाइम लग जाता है, बारह बज जाते हैं काम ही करते करते। और दिन भी काफ़ी छोटा होने लगा है क्योंकि सर्दियों की शुरुआत हो गई है। तो इधर जो है नहा चुके हैं हम और इधर आप सभी को दिखाते हैं कि काफ़ी सुबह हो गई है। अब जब तक हमने साफ़ सफाई की, झाड़ू वगैरह लगाई, तब तक काफ़ी सुबह हो गई थी। और इधर हमारा मनी प्लांट जो है बहुत ही अच्छा है, जो कि हमारी रिंकी दीदी हैं, उन्होंने कमेंट किया है कि आपका मनी प्लांट बहुत ही अच्छा है, क्या डालती हो भाभी। तो दीदी सच बताएं तो इसमें हम कुछ भी नहीं डालते हैं, मतलब जब कभी-कभी बस ऐसे ही पानी डाल देते हैं एक दो बाल्टी, उससे ज़्यादा नहीं पड़ पाता है। जब याद आ जाता है हमें तब पानी डाल देते हैं, जब ज़्यादा कुछ सूखने लगता है तभी पानी डाल देते हैं, नहीं तो याद नहीं रहता है किसी किसी दिन। और जब याद आ जाता है तब पानी डाल देते हैं, तो वो खुद से ही इतना अच्छा हो गया है। और ए, मतलब जब तक छोटा रहा तब तक हमने उसकी बहुत ज़्यादा देखभाल की और अब जो है काफ़ी अच्छा हो गया है। और पानी ही डालते हैं और कुछ नहीं डालते हैं। तो इधर जो है खाना पीना हमारा बन गया है। तो आज हमने बनाई है दाल, और तो दाल चावल और रोटियां भी बनाई हैं साथ में, क्योंकि सार्थक बोल रहे थे कि हमें दाल चावल खाना है और हम दाल चावल ही लेकर जाएंगे स्कूल, तो इसीलिए थोड़ा जल्दी उठे थे और जल्दी से दाल चावल बना दिए हैं। तो साढ़े सात बजे तक दाल चावल भी बन गए थे, सारे काम हो गए थे, सार्थक को भी तैयार कर दिए थे और वो चले गए हैं स्कूल। तो आज दाल चावल ही लेकर गए हैं क्योंकि बच्चों की जो जिद कर लेते हैं तो उनको वही चाहिए, तो उनको जो है दाल चावल आज बहुत ज़्यादा मन था खाने के लिए, बोल रहे थे हम दाल चावल ही लेकर जाएंगे स्कूल, तो इसीलिए फिर हमने कहा चलो दाल चावल ही बना देते हैं। और इधर जो है हमारे कमरे में लग चुकी है झाड़ू, साफ़ सफाई हमने कर दी है। तो और उसके बाद अब बाहर की तरफ लगा देते हैं दोपहर वाली झाड़ू, बर्तन वगैरह साफ़ करके रख दिए हमने। उसके बाद झाड़ू लगाना शुरू किए थे। तो यहाँ पर जो है कपड़े हमने चेंज कर लिए हैं क्योंकि थोड़ी साफ़ सफाई की थी और लिपाई भी करेंगे कि नवरात्रि आ गई है। तो लिपाई करने में जो है साड़ी गंदी हो जाती है, तो इसलिए चेंज कर लिए हैं हमने। और यहाँ पर झाड़ू वगैरह लगा देते हैं, उसके बाद में लिपाई कर देंगे बरामदे की। कमरे में लिपाई हमारी हो चुकी थी तो अब बरामदे में रह गई है, बरामदे में कर देंगे क्योंकि एक साथ हमने नहीं की थी। तबीयत नहीं ठीक रहती है, बुखार सा रहता है, कम से कम ये वही पंद्रह दिन हो गए हैं, दवा बराबर खा रहे हैं पर फिर भी बुखार आ ही जाता है। और तो दोपहर में जो है डेली ही बुखार आ जाता है थोड़ा बहुत, मतलब किसी किसी दिन मन भी नहीं होता है काम करने का, हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द सा होता रहता है। तो फिर एकदम से सारा काम हमसे नहीं होता है तो थोड़ा थोड़ा ही करते हैं। तो लिपाई पुताई जो है पूरी तो नहीं हो पाती है, बस थोड़ी थोड़ी ही कर देते हैं। तो कमरे की हो चुकी थी, अब करेंगे बरामदे की लिपाई। तो यहाँ पर जो है हमने गोबर ले लिया है और गेरू नहीं मिली थी तो इसीलिए यहाँ पर जो है मिट्टी डाल देते हैं। थोड़ी सी गोबर में मिट्टी मिला लेंगे और उसके बाद लिपाई करेंगे। तो यहाँ पर हमने मिट्टी मिला ली है और ये चिकनी मिट्टी नहीं है, खेत वाली मिट्टी है। और चिकनी मिट्टी जो होती है वो तालाब में मिलती है, जो कि इस समय पूरा फुल तालाब भरा हुआ है पानी से, क्योंकि अब की बार बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है तो इसीलिए तालाब जो है पूरे भर चुके हैं पूरी तरह से, तो इसीलिए तालाब से मिट्टी नहीं निकल पाती है। और हमारी एक बहन ने कमेंट किया है कि आप तालाब जहाँ से चिकनी मिट्टी लाते हो तो वहाँ के वहाँ की जगह हमें दिखाओ और कहाँ से लाते हो चिकनी मिट्टी निकाल के दिखाओ। तो सिस्टर इसी वजह से हम नहीं मतलब दिखा पा रहे हैं आपको। तालाब भरे हुए हैं, हाँ हम तालाब ज़रूर आपको दिखाएंगे कि कितना भरा है और मिट्टी किस तालाब से आती है, तो वो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे, क्योंकि इस समय टाइम नहीं मिल पा रहा है वहाँ पे जाने के लिए। तो वो तालाब हम आपको ज़रूर दिखा देंगे, पर मिट्टी इस समय नहीं आ पाएगी, तालाब भरा हुआ है।
तो आप, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारा वीडियो देखती हैं और ढेर सारा प्यार देते हैं। सभी दोस्त हमारे बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसीलिए चिकनी मिट्टी नहीं मिल पा रही है। तो यहाँ पर जो है हमारी लिपाई हो गई है और लिपाई हो जाने के बाद में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर गोबर से ही करो तो काफ़ी अच्छा लगता है, हरा हरा सा होता है ना गोबर, तो बहुत ही अच्छा लगता है। सूखने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे जो है झुकिया बहुत ही अच्छी बन रही थी। तो फ्रेंड हमसे जो है काम कर किसी किसी दिन बिल्कुल भी नहीं होता है, फिर भी हमें करने पड़ते हैं मजबूरी में। तो काम घर ऐसा तो नहीं रख सकते हैं गंदा संदा, पर काम करना तो पड़ेगा ही। तो इसीलिए बस हिम्मत करके उठ जाते हैं, फिर से करने लगते हैं। थोड़ा देर ले लेट जाते हैं, आराम कर लेते हैं और फिर से अपना काम शुरू कर देते हैं, क्योंकि जब तक घर गंदा पड़ा होता है बिल्कुल भी हमें अच्छा नहीं लगता है। तो फिर फिर से शुरू हो जाते हैं अपने काम में। तो बाबू अभी सो रहा है, आर्थर सो रहा है, तो इसीलिए फिर हमने कहा चलो निपटा देते हैं जल्दी जल्दी से ये काम जब तक बेटा सो रहा है। तो यहाँ पर जो है ए, हमारी सिलाई मशीन रखी हुई है और एक तरफ धान के बोरा भी रखा है और गेहूं भी थोड़े से रखे हुए हैं, चार पांच बोरे, तो उतनी जगह जो है छोड़ देंगे और जितनी खाली है उतने में लिपाई कर देंगे। और धूप बहुत तेज़ है क्योंकि दोपहर में थोड़ी गर्मी हो जाती है और सुबह के टाइम काफ़ी ठंड हो जाती है, तो इसीलिए बुखार का जो है सीज़न सा चल रहा है। तो बुखार हमारे यहाँ सभी को आ रहा है, हमारे आर्थर को भी आ रहा है, उनकी भी तबीयत ख़राब हो गई है, खांसी जुकाम बुखार आ जाता है और हमें भी आता है। तो इसीलिए उनका भी बुखार नहीं जा रहा है मेरी वजह से, क्योंकि वो दूध पीते हैं तो हमें भी बुखार आता है, बच्चे नहीं मानते हैं। तो अभी जो काफ़ी छोटा है तो वो दूध बिल्कुल भी नहीं छोड़ता है, तो बुखार आता है हमें तो उसको भी आने लगा है। तो दोस्तों फाइनली हमारी लिपाई हो चुकी है और आप सभी को दिखाते हैं कितना अच्छा लग रहा है लिपाई हो जाने के बाद में। और आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्ते।